हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट के साथ में। देखिए, मार्केट जो है इस टाइम आपको लगातार अपलिफ्ट होते हुए जरूर देखने को मिल रही है और इसी के साथ जो है अच्छे शेयर्स को एक बाइंग करने की अपॉर्चुनिटी भी साथ में निकल के आ रही है। और एक ऐसा ही शेयर है जिस पे सभी को भरोसा रहता है, छोटा मोटा नाम उस स्टॉक का है भी नहीं, क्योंकि जिस शेयर की हम बात करने वाले हैं वो है स्टील सेक्टर का शेयर, यानी कि tata steel। यानी कि tata steel ने देखिए अभी रिसेंटली जो है स्प्लिट दिया था और उसके बाद जो एवरेज प्राइस निकल के आया था ऑलमोस्ट जो है 87 85 की रेंज में tata steel का प्राइस निकल के आया था। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ जो है इस स्टॉक से रिलेटेड सिर्फ एक ही चीज़ ऐसी है जो आप लोगों को हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए, वो ये कि स्टील सेक्टर के जितने भी शेयर्स हैं उसमें भले ही tata steel रहा हो, वेदांता रहा हो या और भी जितने भी हिंडाल्को है, जेएसडब्ल्यू स्टील है, इनके अंदर एक चीज़ हमेशा रहती है कि किसी का भी आप चार्ट उठा के देख लीजिए कि सभी के अंदर जो है वोलेटिलिटी जो है वो बहुत ज़्यादा रहती है। अब वोलेटिलिटी का मतलब ये होता है कि अप डाउन मूवमेंट जो है बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि जिस रफ्तार से एकदम भागते हैं उसी रफ्तार से एकदम गिर भी जाते हैं। क्योंकि गवर्नमेंट जो है बहुत बार क्या होता है कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट ड्यूटीज जब करती है, इंपोर्ट करती है, तो वैसे ही जो है स्टील सेक्टर के शेयर्स में भी हमें गिरावट और बढ़ोतरी एकदम से नजर आ जाती है। बात अगर मैं tata steel की करूँ तो बुर्ज खलीफा के अंदर भी आप सभी को पता है कि tata steel तक की जो है जरूरत वहां पे पड़ी थी और इतना बड़ा नाम है टाटा का। और उसके बाद tata steel जो है आपको ऑलरेडी पता है कि पंजाब के अंदर एक नया पावर प्लांट स्टार्ट करने जा रहे हैं और उसके बाद से पॉजिटिव मोमेंटम की एक्सपेक्टेशन tata steel से बढ़ जाती है। तो क्या कुछ अपडेट है tata steel से रिलेटेड इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप लोगों तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से अगर जुड़ना चाहते हैं रेगुलर अपडेट्स के लिए तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, उसका लिंक जो है आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखिए ये अभी सिर्फ दो घंटे पहले का ही अपडेट है कि Nifty at the rate eighteen thousand next week, watch out for those cues, यानी कि नेक्स्ट वीक में चांसेज हैं कि निफ्टी फिफ्टी क्या 18,000 पॉइंट्स को क्रॉस कर पाएगा। देखिए Sensex and Nifty posted strong gains this week to end about 1.7% higher, यानी कि पिछले वीक के मुकाबले इस वीक जो है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और निफ्टी फिफ्टी के दोनों ही इंडेक्सेस यानी कि इंडियन स्टॉक मार्केट के उन्होंने 1.7% हायर जो है पिछले वीक के मुकाबले अब की बार ज्यादा क्लोजिंग दी है। तो यहाँ पे एक अच्छी खासी तेजी जो है इंडियन स्टॉक मार्केट में अगर बनेगी तो वैसे ही जो है शेयर्स के अंदर भी बनने वाली है। और वहीं tata steel की मैं बात करूं तो पाँच दिन के अंतराल में कोई खास पॉजिटिव या नेगेटिव नहीं रहे हैं रिटर्न्स, पाँच दिन से कंसोलिडेट ही कर रहा है। और एक महीने की भी बात करूं तो तीन परसेंट तक की करेक्शन हम tata steel में देख भी चुके हैं। अगर मैं तेजी की बात करूं यानी कि स्प्लिट के बाद जो है ऑलमोस्ट 27-28 जून के आसपास जो है स्प्लिट देखने को मिला था और वहां से लेकर अगर मैं रिटर्न्स की बात करूं तो 30% के आसपास के रिटर्न्स tata steel ने शॉर्ट टर्म में दिए भी हैं। अब अगर आप इसका मैक्सिमम चार्ट देखें तो सिर्फ सौ तेईस परसेंट के रिटर्न्स दिए। कितने साल में? 2002 से। अब आप खुद ही सोचिए कि 20 साल के अंतराल में 1400 परसेंट के रिटर्न्स है, तो यहाँ पे टाटा स्टील जो है वो कंसोलिडेट कितना करता है, यानी कि एकदम से भागता है और एकदम से गिर जाता है, फिर भागता है फिर गिर जाता है, फिर भागता है फिर गिर जाता है। अभी रिसेंटली स्टॉक प्राइस आपको पता है कि 1000 तक चला गया था और उसके बाद कंपनी ने स्प्लिट अनाउंस कर दिया। तो यहाँ पे वॉलेटिलिटी जो है वो इस स्टॉक में शॉर्ट टर्म में रहने का कोई भी फायदा नहीं है। अगर आप शॉर्ट टर्म के नजरिए से टाटा स्टील को टारगेट्स के बेसिस पे जो है अगर आप बाई करके रखे हैं या बाई करने की सोच रहे हैं तो वहां पे आपका डिसीजन जो है वो थोड़ा सा गलत हो सकता है, क्योंकि शॉर्ट टर्म में रिटर्न्स मिलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में ही जो वेल्थ क्रिएट होती है वो ही पॉसिबल है। और क्योंकि शॉर्ट टर्म में तो यहाँ पे अप डाउन मूवमेंट इतने ज़्यादा होते हैं कि आप स्टॉक से जब गिरावट होगी तो उसको आप सहन कर ही नहीं पाएंगे। अगर आप लास्ट क्लोजिंग डे का वॉल्यूम देखें तो ऑलमोस्ट साढ़े छः लाख, साढ़े छः करोड़ शेयर्स का वॉल्यूम, सॉरी साढ़े छः करोड़, छः करोड़ छत्तीस लाख सैंतालीस हज़ार एक सौ छियासठ शेयर्स का वॉल्यूम ट्रेड हुआ। और अभी भी मार्केट क्लोज के टाइम भी ऑलमोस्ट जो है दो लाख तेईस हज़ार एक सौ इक्यासी शेयर्स बाइंग ऑर्डर में है और चौदह लाख सत्रह हज़ार छः सौ बत्तीस शेयर्स जो है हमें सेलिंग क्वांटिटी में देखने को मिल रही है, यानी कि सात गुना ज़्यादा सेलिंग प्रेशर टाटा स्टील में अभी भी देखने को मिल रहा है। मार्केट कैप एक करोड़ तीस लाख के आसपास का, T T M P three point three one है, ओवरबोट कंडीशन में नहीं है। बुक वैल्यू पर शेयर नौ सौ अट्ठावन रुपये पचास पैसे की है। डिविडेंड कंपनी पे आउट करती है 4.82% के हिसाब से। और रही बात अगर मैं इसकी ईपीएस की करूं तो 31.94 जो है हमें इसका अर्निंग पर शेयर भी देखने को मिल रहा है। तो एक अच्छी खासी जो है कंपनी की बैकबोन जो है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रही है। वहीं अगर मैं आरएसआई लेवल की बात करूं तो यहाँ पे आरएसआई लेवल के हिसाब से स्टॉक में जो तेजी आई थी एक सौ बारह तेरह रुपये तक स्टॉक गया और उसके बाद से कंसोलिडेट जो जरूर फेस करा, क्योंकि जब स्टॉक में तेजी आई थी तो उस टाइम स्टॉक ओवरबोट कंडीशन में भी चला गया था। अगर आप इसके रेजिस्टेंस की तरफ ध्यान देंगे तो यहाँ पे एक सौ आठ रुपये बहत्तर पैसे का तीसरा रेजिस्टेंस है, लेकिन जो शॉर्ट टर्म के टारगेट्स हैं वो एक सौ पैंतीस रुपये तक के निकल के आ रहे हैं। अब वहाँ पे अचीव करने में ये आने वाले वीक्स का कितना लंबा टाइम लेने वाला है ये तो वक्त बताएगा, क्योंकि यहाँ पे मार्केट के अंदर जो करेक्शन रही और स्टील सेक्टर के शेयर्स के अंदर भी जो करेक्शन रही उसकी वजह से कंसोलिडेट जोन जो है हमें टाटा स्टील फेस करते हुए नजर आ रहा है। रिसेंटली हम सबको पता है कि पंजाब के अंदर एक नए जो प्लांट की है वो घोषणा हो चुकी है और उसके लिए जो कागजी कार्रवाई रहनी थी और जो लैंड एक्विजिशन होना था वो भी पंजाब गवर्नमेंट ने दे दिया। तो एक अच्छी खासी तेजी की उम्मीद टाटा स्टील से शॉर्ट टर्म में की जा सकती है, बट लेकिन शॉर्ट टर्म में टारगेट्स मिलना ये थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। वॉल्यूम की बात करूँ तो अच्छा खासा वॉल्यूम जो है लगातार हर रोज जो है हमें टाटा स्टील के अंदर देखने को मिल ही रहा है, लेकिन डिलीवरी कम उठाई जा रही है, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट के आसपास की डिलीवरी ली जा रही है। अगर प्रमोटर होल्डिंग की बात करूँ तो यहाँ 34% जो है प्रमोटर्स की होल्डिंग है, 25% पब्लिक की स्टेक और डीआई की स्टेक जो है वो ऑलमोस्ट 19% है और एफआई की होल्डिंग यहाँ पे 22% देखने को मिली, यानी कि चारों हिस्सों में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बराबर बराबर जो है टाटा स्टील की जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो बटी हुई है। तो ज़्यादा उम्मीद तो नहीं कहूँगा मैं, लेकिन हाँ शॉर्ट टर्म के टारगेट्स थोड़ा सा अचीव करना मुश्किल हो सकता है टाटा स्टील के अंदर। रिसेंटली आप सभी को यह भी पता है कि पंजाब में जब लैंड एक्विजिशन की बात आई थी तो वहाँ पे पंजाब गवर्नमेंट ने जैसे ही जो, अ, सीईओ हैं टाटा स्टील के वो गए थे तो उनको हाथों हाथ जो है लैंड एक्विजिशन का फॉर्म जो है वो भी दे दिया था कि आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी और यहाँ से टाटा स्टील की एक नई ऊंचाइयों की तरफ जाने की क्षमताएं भी बढ़ जाती हैं।
आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और आप मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें।